नमस्कार दोस्तों, Target Board के यूट्यूब चैनल पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो हम लाइव आ चुके हैं और आज आपका टेस्ट होने वाला है। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि प्रत्येक संडे यानी कि प्रत्येक रविवार को शाम सात बजे आपका टेस्ट लिया जाता है, वो भी हर एक सब्जेक्ट का टेस्ट लिया जाता है। किसी सप्ताह साइंस का, तो किसी सप्ताह सोशल साइंस का, तो किसी सप्ताह हिंदी, संस्कृत और इंग्लिश का। तो इस प्रकार से जो आज आपका टेस्ट है वह साइंस का टेस्ट होने वाला है, यानी कि विज्ञान का टेस्ट होने वाला है। और आप सभी लोगों की इच्छा होती है कि विज्ञान में हमारा ज़्यादा से ज़्यादा नंबर आए, तो इसलिए आज हम विज्ञान से संबंधित चालीस महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, जो कि बहुत ही ज़्यादा चुनिंदा क्वेश्चन है, हम ऐसे क्वेश्चन को लेकर के आए हैं जो कि आपके परीक्षा में हर हाल में पूछे जाएंगे। यह जो 40 प्रश्न आज हम आपसे पूछने वाले हैं इस लाइव टेस्ट में, 400 क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, आपके लिए रामबाण है। इसलिए आप सभी लोग यह 40 क्वेश्चन को जरूर देखिएगा, 400 क्वेश्चन का नीचे सही सही जवाब बताने की कोशिश करिएगा और यदि एक भी क्वेश्चन का आंसर यदि आप लोग नहीं जानते हैं तो जरूर जान लीजिएगा, जरूर याद कर लीजिएगा, ताकि हर हाल में आपके परीक्षा में इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे और आपसे छूटना नहीं चाहिए। तो चलिए बिना समय गवाए हम शुरू करते हैं। जल्दी जल्दी से आप लोग लाइक कर दीजिए और जल्दी से आप लोग शेयर कर दीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट आज के इस लाइव टेस्ट में जुड़ जाएं। तो चलिए जल्दी जल्दी से आप लोग लाइक और शेयर करिए और जल्दी से जो स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए हम लोग सबसे पहले नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, जो कि कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस माध्यम में प्रकाश की चाल सबसे अधिक होता है। पहला नंबर क्वेश्चन जो कि मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है और सेम इसी प्रकार के क्वेश्चन आपके परीक्षा में पूछे जाएंगे। आज हम वैसे क्वेश्चन लेकर के आए हैं जो या तो पहले पूछे जा चुके हैं या तो आपके परीक्षा में हर हाल में पूछे जाएंगे। तो बताइए पहला नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा? निम्नलिखित में से किस माध्यम में प्रकाश की चाल सबसे अधिक होता है? तो पहला का सही जवाब हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन, यानी कि निर्वात में। निर्वात यानी कि वायु रहित स्थान को निर्वात कहते हैं। तो आप सभी लोग जानते हैं कि जहां पर वायु नहीं होता है वहां पर प्रकाश की चाल सबसे अधिक होता है, इसलिए पहला का डी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए दूसरा नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन विद्युत का सुचालक है। विद्युत का सुचालक कहने का मतलब कि जिससे होकर के विद्युत धारा आसानी से आर पार कर सके। तो बताइए दूसरा नंबर क्वेश्चन का कौन सा जवाब सही होगा? तो दूसरा का सही जवाब हो जाएगा ग्रेफाइट। दूसरा का सी नंबर ऑप्शन सही होगा, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं कि जो ग्रेफाइट होता है वह विद्युत का सुचालक होता है। आप लोग पेंसिल जरूर देखे होंगे, पेंसिल से लिखे भी होंगे। तो जो पेंसिल का नोक होता है, जो बीच वाला भाग होता है जिससे आप लिखते हैं, वही ग्रेफाइट होता है और वह विद्युत का सुचालक होता है, इसलिए दूसरा का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए तीसरा नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि सभी जीव जंतुओं के लिए ऊर्जा का अंतिम स्रोत क्या है? यानी कि पृथ्वी पर जितने सारे भी जीव जंतु हैं उनके लिए ऊर्जा का अंतिम स्रोत क्या है? तो ऊर्जा का अंतिम और सबसे बड़ा स्रोत जो है वह सूर्य है, यानी कि तीसरा का भी सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा।
अब चलिए हम आगे बढ़ते हैं चौथे नंबर क्वेश्चन की ओर, जिसमें कह रहा है कि रासायनिक अभिक्रियाओं में भाग लेने वाले पदार्थ को क्या कहते हैं। हम आपको बताए थे कि जो भी तीर के निशान के जो बाईं तरफ होते हैं उसको हम लोग अभिकारक बोलते हैं और जो दाहिने तरफ होता है उसको हम लोग उत्पाद बोलते हैं। ठीक है, तो कह रहा है कि रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ को क्या कहते हैं, तो भाग लेने वाले पदार्थ को अभिकारक कहते हैं और जो भाग लेता है और उससे जो प्रोडक्ट बनता है उसे हम लोग उत्पाद बोलते हैं, ध्यान रखिएगा। तो यहां पर कह रहा है कि भाग लेने वाले पदार्थ को क्या कहते हैं, तो अभिकारक बोलते हैं। चलिए पांचवा नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि ग्लूकोज का रासायनिक सूत्र क्या होता है। ग्लूकोज का रासायनिक सूत्र, जल्दी से इसका सही जवाब आप लोग नीचे कमेंट में बताइए। हम देखते हैं कितने लोग इसका सही जवाब दे पाते हैं। और अभी तक जो भी स्टूडेंट लाइक नहीं किए हैं तो कृपया करके हम उनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि आप सभी लोग लाइक करके अपना अपना हाजिरी यहाँ पर पूरा कर दीजिए, ताकि लास्ट में हम जरूर आपका नाम ले सकें और यह बोल सकें कि हाँ कौन सा स्टूडेंट कितना सही करके गया है। चलिए तो पांचवा नंबर क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा आप लोग जल्दी से बताइए। तो पांचवा का सही जवाब होगा कि ग्लूकोज का रासायनिक सूत्र होता है C six H twelve O six, यानी कि पांचवा का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए छठा नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि वसा का पाचन करता है। वसा का पाचन कौन करता है, पेप्सिन करता है कि ट्रिप्सिन करता है कि लाइपेज की एमाइलेज। छठा नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा, तो छठा का सही जवाब होगा कि वसा का पाचन लाइपेज करता है। छह का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए सातवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है। सातवां नंबर क्वेश्चन फटाफट से आप लोग नीचे कमेंट में इसका जवाब बताइए। सातवां नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब होगा, बिल्कुल सही जवाब आपको बताना है, क्योंकि कम से कम 40 में 38 नंबर आपका जरूर आना चाहिए। ठीक है, 40 में 38 से बिल्कुल भी कम नहीं होना चाहिए। तो बताइए आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है, तो आप सभी लोगों को पता है कि आयोडीन की कमी से घेघा रोग होता है, यानी कि सातवां का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए बहुत सारे स्टूडेंट हमारे साथ इस लाइव टेस्ट में जुड़े हुए हैं और अपना टेस्ट दे रहे हैं। तो बताइए आठवां नंबर क्वेश्चन, अमीबा में अलैंगिक जनन किस विधि द्वारा होता है? अमीबा में अलैंगिक जनन किस विधि द्वारा होता है? तो आठवां का सही जवाब क्या होगा? जी बिल्कुल सही जवाब, सभी लोगों का जवाब आ रहा है विखंडन विधि, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। आठवां का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए नौवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि प्रकाश के अपवर्तन के कितने नियम हैं। नौवां नंबर क्वेश्चन जो कि बहुत ही ज्यादा आसान है, बिल्कुल मीडियम लेवल का क्वेश्चन है कि प्रकाश के अपवर्तन के कितने नियम हैं। तो आप सभी लोगों को पता है कि चाहे अपवर्तन हो या फिर प्रकाश का परावर्तन हो, प्रकाश के परावर्तन के भी दो नियम होते हैं और प्रकाश के अपवर्तन के भी दो नियम होते हैं, यानी कि नौवां का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए दसवां नंबर क्वेश्चन बताइए, प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम होते हैं। अभी हम आपको बताएं कि या तो परावर्तन हो या तो अपवर्तन हो, दो ही नियम होते हैं। दसवां का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन बताइए कि सरल सूक्ष्मदर्शी में किसका उपयोग होता है।
ग्यारह नंबर क्वेश्चन, कौन सा जवाब सही होगा? सरल सूक्ष्मदर्शी में किसका उपयोग होता है? अवतल दर्पण की उत्तल दर्पण की अवतल लेंस की उत्तल लेंस। ग्यारह नंबर क्वेश्चन, कौन सा जवाब सही होगा? तो जिनका जिनका भी आंसर डी आ रहा है उत्तल लेंस, उनका बिल्कुल सही जवाब है, क्योंकि सरल सूक्ष्मदर्शी में उत्तल लेंस का ही प्रयोग किया जाता है। चलिए बारह नंबर क्वेश्चन बताइए कि जो नेत्र यानी कि जो आंख निकट की वस्तु को साफ नहीं देख सकता उस नेत्र में कौन सा दोष होता है? यानी कि दूर की वस्तु साफ साफ दिखाई पड़ रही है लेकिन निकट की वस्तु साफ नहीं देख सकता है तो उसको कौन सा दृष्टि दोष है? हम आपको बता चुके हैं कि जो नेत्र निकट की वस्तु को साफ नहीं देख सकता है और दूर की वस्तु को स्पष्ट देख लेता है उसको दूर दृष्टि दोष बोलते हैं। बारह का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए तेरह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि मानव नेत्र में कौन सा ऑप्शन सही होगा? मानव नेत्र में किसी प्रकार का लेंस नहीं होता है कि अवतल लेंस होता है कि उत्तल लेंस होता है कि उत्तल दर्पण होता है। जो मानव का आंख होता है उसमें कौन सा लेंस होता है? तो तेरह का सही जवाब हो जाएगा कि मानव के नेत्र में उत्तल लेंस होता है। तेरह का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि मानव नेत्र वस्तु का प्रतिबिंब निम्न में से किस भाग पर बनाता है? यानी कि मानव नेत्र में किसी भी वस्तु का प्रतिबिंब कहां पर बनता है? आप सभी लोग जानते हैं कि जब हम किसी वस्तु को देखते हैं तो उसका प्रतिबिंब हमारी आंखों पर पड़ता है, तो कहां पर उसका प्रतिबिंब बनता है? तो चौदह का सही जवाब हो जाएगा कि जब हम किसी वस्तु को देखते हैं तो उसका प्रतिबिंब हमारे आंख के रेटिना पर बनता है। चौदह का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन बताइए जल्दी से, और जो नए स्टूडेंट हैं अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो कृपया करके जल्दी से आप लोग लाइक कर देंगे, ठीक है, जल्दी से आप लोग लाइक कर देंगे। और एक महत्वपूर्ण बात हम आपको बता दें कि जो भी स्टूडेंट जीके पढ़ना चाहते हैं टेंथ क्लास का ऑब्जेक्टिव जीके, तो जीके सागर चैनल पर उनको लिंक मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, और कमेंट में भी जीके सागर चैनल का लिंक दिया हुआ है, आप लोग जरूर जाइएगा और जीके सागर चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, डेली वहां से आकर के आप लोग जीके पढ़ सकते हैं। तो चलिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या होगा आप लोग जल्दी से बताइए। पंद्रह नंबर क्वेश्चन, लघु पतन के समय परिपथ में विद्युत धारा का मान बहुत अधिक होता है कि बहुत कम होता है, कि तीन एम्पियर होता है कि चार एम्पियर होता है? पंद्रह नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा? तो आप सभी लोगों को पता है कि लघु पतन के समय परिपथ में विद्युत धारा का मान बहुत अधिक होता है, यानी कि पंद्रह का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए सोलह नंबर क्वेश्चन बताइए, कह रहा है कि किसी बल्ब से 220 वोल्ट पर 2 एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है तो फिलामेंट का प्रतिरोध क्या होगा? यानी कि आर बराबर आपसे पूछा जा रहा है रेसिस्टेंस बराबर। तो आप सभी लोगों को पता है V बराबर I R, V बराबर I R का फॉर्मूला आप लोग जानते हैं। यदि यहां से हम लोग आर बराबर निकालेंगे तो V बटे आई हो जाएगा। क्या हो जाएगा?
V बटे आई हो जाएगा। तो वोल्ट हमारा दिया हुआ है कितना, 220 वोल्ट, और आई का मान यानी कि विद्युत धारा का मान है 2 एम्पियर, तो 220 बटा 2 यदि हम लोग करते हैं तो कितना आता है, 110 होता है, यानी कि 110 ओम इसका सही जवाब हो जाएगा, यानी कि 16 का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए 17 नंबर क्वेश्चन बताइए, आर प्रतिरोध वाले एन प्रतिरोधों को समांतर क्रम में जोड़ने पर तुल्य प्रतिरोध क्या होगा? यानी कि प्रतिरोध की संख्या कितनी है, आर है, और एन प्रतिरोध है, तो समांतर क्रम में जोड़ने पर उसका तुल्य प्रतिरोध कितना होगा? तो 17 का सही जवाब हो जाएगा एन इंटू आर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एन इंटू आर, यानी कि एन आर। 17 का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए 18 नंबर क्वेश्चन जो कि बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि विद्युत धारा की प्रबलता का एसआई मात्रक, यहां पर एसएल हो गया है, एसआई कर लीजिएगा, ठीक है। विद्युत धारा की प्रबलता का एसआई मात्रक क्या होता है, 18 का सही जवाब क्या होगा? तो आप सभी लोग जानते हैं कि विद्युत धारा की प्रबलता का एसआई मात्रक एम्पियर होता है, 18 का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए उन्नीसवां नंबर क्वेश्चन बताइए कि धारा मापने के यंत्र को क्या कहते हैं, यानी कि एक ऐसा यंत्र जिससे विद्युत धारा को मापा जाता है उस यंत्र को क्या बोलते हैं? तो उन्नीस का सही जवाब क्या हो जाएगा, आप लोग जल्दी से नीचे कमेंट करके बताइए। आप सभी लोगों के घरों में जो मीटर लगा होता है उसी से धारा को मापा जाता है, तो उसको मीटर नहीं बल्कि आ मीटर बोलते हैं। उन्नीस का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है, उन्नीस का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए बीसवां नंबर क्वेश्चन बताइए कि प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है। प्रतिरोध का एसआई मात्रक, जिसको अंग्रेजी में रेसिस्टेंस बोलते हैं, तो प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है और इसका सिंबल क्या होता है, दोनों चीज हम आपको बताएंगे। तो प्रतिरोध का एसआई मात्रक ओम होता है, आप सभी लोग जानते हैं, और ओम को कुछ इस प्रकार से हम लोग सिंबल के द्वारा व्यक्त करते हैं, ठीक है। तो 20 का सी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए इक्कीसवां नंबर क्वेश्चन बताइए कि पवन विद्युत जनित्र में जो पवन की चाल है वह कम से कम कितनी होनी चाहिए, यानी कि जब हवा से बिजली बनाया जाता है तो कम से कम कितने किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हवा बहेगा तो बिजली बनेगा। बताइए जल्दी से 21 नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा। पवन विद्युत जनित्र में पवन की चाल कम से कम कितनी होनी चाहिए, तो 21 का सही जवाब होगा कि 15 किलोमीटर प्रति घंटा, यानी कि हवा की चाल यदि 15 किलोमीटर प्रति घंटा है तो ही पवन विद्युत जनित्र चलेगा और उससे विद्युत का उत्पादन होगा, इसलिए 21 का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए बाईसवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से कौन बायोगैस ईंधन का स्रोत नहीं है। बायोगैस ईंधन का स्रोत कौन नहीं है, बाईसवां नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा, तो बायोगैस ईंधन का स्रोत नहीं है नाभिकीय ऊर्जा, 22 का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए 22 का सी नंबर ऑप्शन जो भी स्टूडेंट बता रहे थे उनका बिल्कुल सही जवाब है, तो 22 का सी नंबर ऑप्शन ही सही जवाब होगा।
चलिए 24 नंबर क्वेश्चन, सॉरी 23 नंबर क्वेश्चन बताइए कि ऊर्जा का सबसे अधिक प्रत्यक्ष एवं विशाल स्रोत क्या है। 23 नंबर क्वेश्चन, ऊर्जा का सबसे अधिक प्रत्यक्ष एवं विशाल स्रोत क्या है? तो 23 का सही जवाब हो जाएगा कि ऊर्जा का सबसे अधिक और प्रत्यक्ष विशाल स्रोत है सूर्य, यानी कि 23 का सी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए 24 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि C U O plus H two से बन रहा है C U plus H two O, बीच में प्लस का साइन छूट गया है, दोनों तरफ आप लोग लगा लीजिएगा, ठीक है। C U O plus H two, ध्यान रखिएगा, C U O plus H two से बन रहा है C U plus H two O, क्या बन रहा है? C U plus H two O. और पूछ रहा है कि यह किस प्रकार की अभिक्रिया है, अपचयन है कि उपचयन है कि उदासीनीकरण है कि रिडॉक्स रिएक्शन है। 24 नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा? तो यह तो बहुत ही ज्यादा आसान है, देखते के साथ आप लोग इसका जवाब बताइएगा कि यह जो है वह अपचयन अभिक्रिया है। 24 का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, क्योंकि देख लीजिए यहाँ पर सी यू आकर के बाहर हो गया है, ठीक है, तो 24 का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। अभिक्रिया पहचानने के लिए हम आपको एक स्पेशल वीडियो ही बना करके बता दिए हैं, यदि आप लोग नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जरूर देख लीजिएगा। चलिए 25 नंबर क्वेश्चन बताइए, इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण से बने यौगिक क्या कहलाते हैं? इलेक्ट्रॉन का जब स्थानांतरण होता है और जब उससे कोई यौगिक बनता है तो उस यौगिक को क्या बोलते हैं? 25 नंबर क्वेश्चन। तो आप सभी लोगों को पता है कि इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण के फलस्वरूप बने यौगिक को वैद्युत संयोजी बोलते हैं। 25 का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए 26 नंबर क्वेश्चन जो कि बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, अक्सर परीक्षा में पूछा जाता है कि सोडियम की परमाणु संख्या कितनी होती है। सोडियम का संकेत क्या होता है? पहले आप लोग सोडियम का संकेत बताइए कि सोडियम का संकेत क्या होता है। तो सोडियम का संकेत Na होता है, आप सभी लोग जानते हैं सोडियम का संकेत Na होता है। अब बताइए कि सोडियम की परमाणु संख्या कितनी होती है, देखते हैं कितने लोग इसका सही जवाब दे पाते हैं। सोडियम की परमाणु संख्या जल्दी जल्दी से नीचे कमेंट करिए, बहुत सारे लोगों का कमेंट आना शुरू हो चुका है। चलिए जल्दी जल्दी से आप लोग कमेंट करिए कि सोडियम की परमाणु संख्या कितनी होती है। तो सोडियम की परमाणु संख्या 11 होती है। 11 जो भी स्टूडेंट बता रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब है, 26 का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए 27वां नंबर क्वेश्चन भी बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है आप लोगों के लिए कि बेकिंग पाउडर का अनुसूत्र क्या होता है। बेकिंग पाउडर 27 नंबर क्वेश्चन, कौन सा जवाब सही होगा जल्दी से बताइए। बेकिंग पाउडर का अनुसूत्र क्या होता है? तो बेकिंग पाउडर का अनुसूत्र होता है N A H C O three, ठीक है। बेकिंग पाउडर का अनुसूत्र होता है N A H C O three, सत्ताईस का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अट्ठाईसवां नंबर क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं, जिसमें कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन विजातीय यौगिक है। 28 नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा?
विजातीय यौगिक कौन सा है? जल्दी से बताइए। चूना पत्थर है कि खड़िया है कि संगमरमर है कि प्लास्टर ऑफ पेरिस है? तो 28 का सही जवाब बी बिल्कुल सही जवाब है, बिल्कुल सही जवाब डी नंबर ऑप्शन, ठीक है। तो जिनका भी डी नंबर ऑप्शन आ रहा है उनका बिल्कुल सही जवाब है। चलिए 29 नंबर क्वेश्चन बताइए कि निम्नलिखित में से पीएच का कौन सा मान क्षारक विलयन का मान देता है? क्षारक विलयन का मान हम आपको बताए थे कि पीएच स्केल पर तीन तरह के होते हैं, एक सात होता है, एक सात से कम होता है और एक सात से अधिक होता है, ठीक है, एक सात से अधिक। तो जो क्षारक होता है वह सात से कम होता है कि सात से अधिक होता है? तो आप सभी लोगों को पता है कि जो क्षारक होता है वह सात से ज्यादा होता है, तो सात से ज्यादा इसमें कौन है आप लोग देख लीजिए, तेरह नंबर है, यानी कि उनतीस का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए तीसवा नंबर क्वेश्चन बताइए कि पीतल क्या है? पीतल आप सभी लोग पीतल देखे हैं, वह धातु है कि अधातु है कि मिश्र धातु है कि उपधातु है? तीसवा नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा? तो आप सभी लोग जानते हैं कि जो पीतल है एक मिश्र धातु है, यानी कि तीस का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब चलिए इकतीस नंबर क्वेश्चन हम लोग देखते हैं जिसमें कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन आयनिक यौगिक है। यह वाला क्वेश्चन भी बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, आप लोग इसको जरूर ध्यान में रखिएगा कि निम्नलिखित में कौन आयनिक यौगिक है। इकतीस नंबर क्वेश्चन, तो सी ए सी एल टू आयनिक यौगिक है, आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए बत्तीस नंबर क्वेश्चन बताइए कि निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ ऑक्सीजन से संयोग नहीं करता है, यानी कि तांबा ऑक्सीजन से संयोग नहीं करता है कि गोल्ड नहीं करता है कि जिंक की पोटेशियम। बत्तीस नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा? तो आपको हम बताए थे जब केमिस्ट्री में पढ़ा रहे थे तो आपको बताए थे कि जो सोना होता है वह सोना कभी भी ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया नहीं करता है, ठीक है, सोना कभी भी ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया नहीं करता है, यानी कि ऑक्सीजन से संयोग नहीं करता है। बत्तीस का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए तैंतीस नंबर क्वेश्चन बताइए कि सरलतम हाइड्रोकार्बन कौन है। तैंतीस नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा? यहाँ पर चार ऑप्शन दिया गया है और चारों में सरलतम हाइड्रोकार्बन कौन है। तैंतीस नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा? तो तैंतीस का सही जवाब होगा मीथेन, ठीक है, जो मीथेन है वह एक सरलतम हाइड्रोकार्बन है। चलिए चौंतीस नंबर क्वेश्चन का सही जवाब आप लोग बता दीजिए कि कार्बन हाइड्रोजन से संयोग करके क्या बनाता है। बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है लेकिन बहुत ज्यादा आसान है। कार्बन हाइड्रोजन से संयोग करके क्या बनाता है, जल्दी से बताइए। तो चौंतीस का सही जवाब क्या होगा? तो आप सभी लोगों को पता है कि कार्बन और हाइड्रोजन, तो हाइड्रोकार्बन नाम से ही आपको पता चल रहा है, इसलिए चौंतीस का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए पैंतीस नंबर क्वेश्चन, वायुमंडल में CO2 गैस की उपस्थिति कितना है, यानी कि वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड गैस कितना प्रतिशत है? जीरो दशमलव जीरो एक प्रतिशत की जीरो दशमलव जीरो पाँच प्रतिशत की जीरो दशमलव जीरो तीन प्रतिशत की जीरो दशमलव जीरो दो प्रतिशत। पैंतीस नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा? तो पैंतीस का सही जवाब होगा कि वायुमंडल में CO2 गैस की उपस्थिति है जीरो दशमलव जीरो तीन प्रतिशत, यानी कि पैंतीस का सी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा।
चलिए 36 नंबर क्वेश्चन बताइए कि ओजोन के एक अणु में ऑक्सीजन के कितने परमाणु होते हैं? तो सबसे पहले आप लोगों को ओजोन का अणुसूत्र मालूम होना चाहिए कि ओ थ्री होता है। अब तो आपके लिए बहुत ज़्यादा आसान हो गया बताना। अब आप लोग देखते के साथ ही बता देंगे कि ओजोन के एक अणु में ऑक्सीजन के कितने परमाणु होते हैं। यहाँ पर कितना लिखा हुआ है? तीन लिखा हुआ है, यानी कि ऑक्सीजन के एक अणु में परमाणु की संख्या तीन है, इसलिए छत्तीस का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए सैंतीस नंबर क्वेश्चन, आवर्त सारणी में कितने आवर्त होते हैं? आवर्त सारणी आप लोग पीरियोडिक टेबल जरूर देखे होंगे, उसमें कितने आवर्त होते हैं जल्दी से बताइए, उसमें कितने आवर्त होते हैं? तो सैंतीस का सही जवाब हो जाएगा कि उसमें सात आवर्त होते हैं। आवर्त सारणी में सात आवर्त होते हैं। अच्छा, टोटल जो तत्व है वह कितने हैं? टोटल तत्व की संख्या कितने हैं अभी जल्दी से बताइए। टोटल तत्व की संख्या अभी कितनी है? 114 है कि 118 है? जल्दी से आप लोग बताइए तो जरा कमेंट करके। अभी तक टोटल जो तत्व है वह कितने ज्ञात हैं, 114 की 118? जी बिल्कुल सही जवाब 118 है। बहुत सारे लोग 118 बता रहे हैं, तो 118 जो भी स्टूडेंट बता रहे हैं उनका सही जवाब है। लेकिन पहले 114 ही था, लेकिन अब चार बढ़ गया है, इसलिए 118 हो गया है। चलिए अड़तीस नंबर क्वेश्चन बताइए कि हीलियम कैसा तत्व है? हीलियम कैसा तत्व है जल्दी से बताइए। हीलियम एक अक्रिय तत्व है कि क्रियाशील तत्व है कि सक्रिय है कि उदासीन है? अड़तीस नंबर क्वेश्चन, तो इसका सही जवाब हो जाएगा कि हीलियम एक अक्रिय तत्व है। ठीक है, अड़तीस का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब उसके बाद उनचालीस बता दीजिए कि ऑक्सीजन क्या है। ऑक्सीजन क्या है? ऑक्सीजन एक बसा है कि एंजाइम है कि हार्मोन है कि कार्बोहाइड्रेट है? तो उनचालीस का सही जवाब हो जाएगा कि ऑक्सीजन एक हार्मोन है। उनचालीस का सी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। अब चलिए हम लोग 40 और सबसे आखिरी प्रश्न को देखेंगे, लेकिन इसके पहले जो नए स्टूडेंट हैं अभी तक लाइव क्लास को लाइक नहीं किए हैं तो कृपया करके जल्दी से आप लोग लाइक कर दीजिए। अगर शेयर नहीं किए हैं तो कृपया करके जल्दी से आप लोग शेयर भी कर दीजिए। और 40 नंबर क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा जल्दी से आप लोग बताइए कि मनुष्य में वृक्क संबंधित है। जो वृक्क होता है वह पोषण से संबंधित है कि श्वसन से संबंधित है कि उत्सर्जन से कि परिवहन से? 40 नंबर क्वेश्चन कौन सा जवाब सही होगा? तो आप सभी लोगों को पता है, हम आपको जीव विज्ञान में पढ़ाए हैं कि जो मनुष्य में वृक्क होता है वह उत्सर्जन से संबंधित होता है। 40 का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। तो कुल मिलाकर के आज के इस लाइव क्लास में हम आपसे 40 क्वेश्चन पूछे, ठीक है, जैसा कि शुरू में ही हम आपको बताए थे कि इस लाइव टेस्ट में 40 क्वेश्चन हम आपसे पूछने वाले हैं। अब जल्दी से आप लोग कमेंट करके बताइए कि 40 में कितना नंबर आप लोगों को मिलना चाहिए, 40 में कितना नंबर आप लोगों का आ रहा है, 40 में कितना सही जवाब आप लोग बताए हैं, जल्दी से कमेंट करके बताइए। यह जितने सारे भी प्रश्न आज के इस लाइव टेस्ट में हम आपसे पूछे, सारे प्रश्न का उत्तर हम आपको पहले भी बता चुके हैं, इसलिए उम्मीद करते हैं कि 40 में 38 का सही सही जवाब आप लोग जरूर बताए होंगे, या फिर जो थोड़ा सा वीक स्टूडेंट भी होंगे वह भी 35 का सही जवाब जरूर बताए होंगे। तो चलिए जल्दी से आप लोग कमेंट करके बता दीजिए। चलिए बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, सैंतीस सही हुआ है सर, अड़तीस सही हुआ है, पैंतीस सही हुआ है, बिल्कुल अच्छा स्कोर है आप लोगों का। इसी प्रकार से आप लोग मेहनत करते रहिए और डेली जो तीन क्लास हमारा लाइव चलता है उसको आप लोग जरूर अटेंड करिएगा, जिसमें सात बजे मेरा क्लास चलता है, आठ बजे मैथ का क्लास चलता है और दिन में ग्यारह बजे इंग्लिश का क्लास चलता है, इंग्लिश ग्रामर का चलता है। तो जल्दी से आप सभी लोग जल्दी से जल्दी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, और जो भी स्टूडेंट चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे के भी हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।